C.I.E.T. N.C.E.R.T. के जरिये पेश है सफ़ा नंबर 145 सबक 18 केराला की सेर देहली 4 अक्तूबर 2007 प्यारी सहेली आमना ये सही है के मैं तुम्हें बहुत दिनों से कोई खत नहीं लिख पाई मैंने पिछले खत में तुम्हें बताया था के हमारे स्कूल से एक टूर जुनूबी हिंदुस्तान की सेर पर जा रहा है अम्मी अब्बू की अजाज़त से मैं भी उसमें शरीक हो गई हमारी जमात की और लड़कियां भी साथ गई थी हमने करनाटक, तामिल नाडू, आंधरा प्रदेश और केराला की सेर की मुझे केराला बहुत अच्छा लगा रियासत केराला हिंदुस्तान के जुनूब में वाके है यहां जगा जगा नारियल के दरख्त नजर आते हैं केराला के मानी ही नारियल का घर है यही वज़ा है के इस रियासत का नाम केराला पड़ा यहां के लोग नारियल के तेल से खाना पकाते हैं इसके रेशे से रसी, दरियां, ताट पट्टियां और गालीचे बनाते हैं नारियल के दरख्त के तनों और पत्तों से घरों की दिवारें और चप पर बनाए जाते हैं सफ़ा नंबर 146 जुनूबी हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा बारिश केराला ही में होती है इसलिए यहां घने जंगलात हैं किराला में जगा-जगा समंदर जमीनी हिस्सों के अंदर चला गया है यही इसकी सबसे बड़ी खूपसूर्ती है यहां का ज्यादा तर इलाका पहाड़ी है गर्मी भी बहुत पढ़ती है किराला के हरे भरे और घने जंगल देखने के काबिल है इन जंगलों में हाथियों के जुंड के जुंड नजर आते हैं हमारे उस्ताद ने हमें रोजवूड और सागवान के दरख्त भी दिखाए जो यहां कसरत से पाए जाते हैं केराला की राजधानी तिरुवरंता पुरम है यहां की जबान मल्यालम है कथाकली यहां का मशूर नाच है और ओनम यहां का खास तहवार हमने देखा कि गर्मी की फसलें कट चुकी थी किसान बहुत खुश और मुतमईन थे जब हम लोग वहां पहुँचे तो बड़े जोरो शोर से ओनम की तैयारिया हो रही थी ओनम का जशन दस दिन तक चलता है इन दिनों केराला में जगा जगा नाच गाने और खेलों के मुकाबले होते हैं हाथियों के जुलूस निकलते हैं कश्टियों की दौड होती है तरह तरह के पकवान तैयार किये जाते हैं दोस्तों, पड़ोसियों और रिष्टेदारों की दावते होती हैं हमने देखा के ओनम के मौके पर लड़के लड़कियां सुब सवेरे हाथों में टोकरियां लिये निकल जाती हैं सफा नंबर 147 वो अपनी टोकरियों में रंग बिरंगे फूल जमा करके लोटती हैं औरतें नहाधो कर नए कपड़े पहनती हैं और इन फूलों से रंग बिरंगी रंगोलियां बनाती हैं घर के बीचों बीच सहन में चोको रंगोली देखकर मैं तो हैरान रह गई अलग अलग रंगों और तरह तरह के फूलों से उसे खूब सजाया गया था हमने वहां के लोगों से रंगोली बनाने का तरीका सीखा हमारे उस्ताद ने कहा कि इस बार सालाना जलसे में महमानों के इस्तखपाल के लिए हम भी स्कूल के आंगन में रंगोली बनाएंगे ओनम के इस उमंग भरे तहवार पर कश्टियों की दौड देखने से तालुख रखती है मल्यालम में इसे बल्लम कली कहते हैं इस दौड में हिस्सा लेने वाली कश्टियों का अगला हिस्सा साप के फन की शकल का बनाया जाता है पिछला हिस्सा साप की दौम मालूम होता है तकरीबन 15 मीटर लंबी कश्टि में 50 आदमियों के बैठने की जगा होती है सब चमकीले और भड़कदार कपड़े पहने होते है दूर दूर से लोग इन नाग भनी कश्टियों की दौड देखने आते हैं और नाव खेने वालों का होसला बढ़ाते है किनारे खड़े होकर हमने इस दौड के खूब मजे लिए और जीतने वाली कश्टियों के मलाहों से हाथ मिला कर उन्हें मुबारक बात दी केरला की हसीन वादियां, बहते जहरने, लहलहाते खेट और समंदर के खूब सूरत साहिल मुझे इतने पसंदाए कि मैंने इस सेर में तुम्हें भी शरीक कर लिया आखिर में ये और बता दू के केरला वाले तालीम में बहुत आगे हैं, वहां पढ़ने वालों की तादाद सौ फीसद है खुदा हाफिज, तुम्हारी दोस्त जैनब सफ़ा नंबर 119 मश्क, लवज और मानी जुनूब एक सिम्त का नाम दकन खालीचा कालीन रोजवुट एक पिसम की लकड़ी इस्तक्बाल खैरमक्दम स्वागत अलामत निशानी बल्ला नाव खेने वाला गोर कीजिए केरला के दिलकश और खुबसूरत गुदरती मनाजिर सयाहों को अपनी तरफ खींच लाते हैं सोचिए, बताईए और लिखिए एक जैनब ने किन-किन रियासतों की सैर की दो केरला के लोग नारियल को किन-किन कामों में इस्तेमाल करते हैं तीन केरला की राश्थानी और यहां की जबान क्या है चार केरला का सबसे मशूर तहवार कौन सा है और वो कितने दिन मनाया जाता है पांच रंगोली किस तरह बनाई जाती है छे वल्लम कली क्या है और यह कैसे खेला जाता है सफ़ा नंबर एक सो पचास खाली जगों में सही लवज लिखिए एक रियासत कैरला हिंदुस्तान के खाली जगा में वाके है दो कैरला के हरे भरे और घने खाली जगा देखने के काबिल है तीन हम लोग वहां पहुँचे तो बड़े जोर उशोर से खाली जगा की तयारियां हो रही थी चार फूलों से रंग विरंगी खाली जगा बनाई जाती है पांच दूर दूर से लोग इन नागफनी खाली जगा की दोड़ देखने आते हैं छे वहां पढ़ने वालों की खाली जगा सौ फीसद है इन लवजों से जुमले बनाईए तहवार नारियल बल्ला रंगोली जश्न दिये हुए जुमलों में जहां जहां सिफत का इस्तेमाल हुआ है उसे पहचानिये और काली जगों में लिखिए सब चमकीले और भड़कदार कपड़े पहने होते हैं केराला की हसीनवादियां बहते जड़ने लेलहाते खेत और समंदर के खुबसूरत साहिल मुझे इतने पसंद आए कि मैंने इस सेर में तुम्हें भी शरीक कर लिया सफ़ा नंबर 151 हर तस्वीर के नीचे उसका सही उन्वान लिखिए केराला की सेर पर पाँच जुमले लिखिए सफ़ा नंबर 152 यहां रंगोली का खाका दिया गया है उसमें रंग भरिये अमली काम अपने दोस्त को एक खत लिखिए जिसमें अपने किसी सफर का हाल बयान कीजिए इसी के साथ ये सबख यहीं पर खत्म हुआ समय रिकॉर्डिस्ट बटिलैंग लिंग्डो समय फनकार परवेज गोहर और शिमायला परवेज एडिटिंग हिदायत कार और तखलीक कार विमलेश चौधरी पेशकरदा CIET NCERT नई दिल्ली भारत जए जए रिकॉर्डिस्ट